नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो सभी बैंकों में मिस कॉल अलर्ट की सर्विस होती है, जिसमें क्या होता है, आप अपने बैंक से लिंक मोबाइल नंबर से बैंक द्वारा निर्धारित किए गए नंबर पर मिस कॉल दे करके अपना जो बैलेंस है वो मैसेज के थ्रू प्राप्त कर सकते हो। ज़्यादातर बैंकों में क्या होता है, बैंकों के निर्धारित नंबर पर आप जैसे ही अपने बैंक से लिंक मोबाइल नंबर से कॉल करोगे और आपका कॉल ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगा और वहाँ पर आपको एक मैसेज प्राप्त होगा जिसमें आपका जो बैलेंस है वो दिखा दिया जाएगा। लेकिन एसबीआई में नहीं होता है। एसबीआई में जब आप मिस कॉल नंबर पर कॉल करते हो तो वहाँ पर आपको एक मैसेज मिलता है, your account is not registered for miss call alert. तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मिस कॉल अलर्ट के लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो इस video में यही बताने वाला हूं कि आप एसबीआई के अंदर मिस कॉल अलर्ट के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहे। तो अगर आप एसबीआई का मिस कॉल के थ्रू बैलेंस जानना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मिस कॉल अलर्ट के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, तो आपको क्या करना है, जो भी मोबाइल नंबर आपके खाते के साथ लिंक है, मोबाइल नंबर से एक एसएमएस टाइप करना होगा। एसएमएस में आपको लिखना है, कैपिटल लेटर में लिखना है आर ई जी, फिर एक स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद में अपना account नंबर लिखना है। इसके बाद में इस मैसेज को आपको सेंड करना है nine double two three four triple eight double eight. मैं फिर से आपको बता देता हूँ, आपको कैपिटल लेटर में लिखना है आर ई जी, इसके बाद में एक स्पेस देना है और फिर इसके बाद account नंबर लिखना है और इस एसएमएस को आपको सेंड करना है बानवे तेईस अड़तालीस अट्ठासी अट्ठासी। इस नंबर पर जैसे ही आप इस एसएमएस को सेंड करोगे, आपके पास एक कंफर्मेशन का मैसेज आ जाएगा जिसमें लिखा लिखा रहेगा कि आपका जो आ, आ, मोबाइल नंबर है वो मिस कॉल अलर्ट के लिए रजिस्टर्ड कर दिया गया है। तो अब बात आती है हम अपना बैलेंस कैसे जान सकते हैं। तो उसके लिए आपको उसी रजिस्टर मोबाइल नंबर से nine double two three eight triple six double six पर एक मिस कॉल करना होगा। मिस कॉल करते ही आपका कॉल ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगा और आपको मैसेज के थ्रू आपका बैलेंस प्राप्त हो जाएगा। अगर आपका मोबाइल नंबर एसबीआई के एक से ज़्यादा खातों के साथ लिंक है तो आप मिस कॉल के थ्रू उसी बैंक का बैलेंस जान सकते हो जिस बैंक को आपने रजिस्ट्रेशन करते समय दर्ज किया था। तो आप रजिस्ट्रेशन करते समय उसी बैंक को दर्ज करें, यानी उसी बैंक का account नंबर एंटर करें जिस बैंक account का आप मिस कॉल के थ्रू बैलेंस जानना चाहते हो। तो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहे। तो फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।